शेरघाटी के SMSG कॉलेज में छात्र संघ के अध्यक्ष सहित अन्य पदाधिकारियों ने कॉलेज कैंपस में एक बैठक कर छात्रों की समस्याओं को लेकर विचार विमर्श किया। उनका कहना था कि इन दिनों फीस बढ़ोतरी को लेकर छात्र परेशान चल रहे हैं। साथ ही साथ यह भी आरोप लगाया कि कुछ कर्मचारियों द्वारा कॉलेज में अवैध वसूली भी की जा रही है, जो कि ठीक नहीं है। इस कॉलेज में ज़्यादातर ग्रामीण क्षेत्र से बच्चे आते हैं तथा मध्य एवं निम्न वर्गीय परिवार से उनका संबंध है। ऐसे में उनका दोहन करना उचित नहीं। छात्र संघ के नेताओं ने कहा कि इस अवैध वसूली की शिकायत वरीय पदाधिकारियों से भी की जाएगी। इस मौके पर संघ के अध्यक्ष सैफ खान, उपाध्यक्ष राजनंदन पासवान, मोहम्मद रिजवी आलम, गौतम कुमार, सैयद सादिर, मोहम्मद अंजर, मुशर्रफ खान, अनवर आलम, इंद्रजीत यादव आदि दर्जनों छात्र मौजूद रहे। इमरान अली, शेरघाटी, आजकल।
मुख्य उद्देश्य जो था सर, वो ये था कि कॉलेज में अवैध वसूली की जा रही है, जिसकी शिकायत हम लोगों को स्टूडेंट्स के द्वारा प्राप्त हुई। काफ़ी स्टूडेंट्स हम लोगों के पास आए, उन्होंने शिकायत की। कॉलेज ने इस बार चार सौ रुपये की बढ़ोतरी भी की है फ़ीस में, उसकी भी शिकायतें की। काफ़ी गरीब गुरबों का ये कॉलेज है और काफ़ी दूर दूर से बच्चे यहाँ पे आते हैं और अपनी तालीम को हासिल करते हैं। दूसरी शिकायत जो है वो पंजीयन संख्या को लेकर के हम लोगों के पास आई, जिसके कारण में हम लोगों ने मीटिंग का आयोजन किया। पंजीयन संख्या की वसूली की जा रही है बीस बीस रुपया स्टूडेंट से, जो बिल्कुल सर अवैध है। इन बैठकों में जो शामिल नेता रहे वो राजनंदन पासवान, मोहम्मद रिजवी आलम और मैं छात्र अध्यक्ष सैफ खान। हम लोगों ने आयोजन कॉलेज कैंपस में ही किया इस मीटिंग का और काफ़ी सैकड़ों स्टूडेंट रहे और उन स्टूडेंट्सों ने अपनी अपनी प्रॉब्लम को बताया और कॉलेज के बेटरमेंट को लेकर के कॉलेज को भ्रष्टाचार मुक्त बनाने हेतु सारा प्रयास करने का संकल्प उठाया और जिसकी शिकायत हम लोग आला अधिकारियों से भी करेंगे सर। प्रिंसिपल महोदय अभी कॉलेज में नहीं थे आज के डेट में, वो आएंगे तो उनसे भी इस शिकायत को दर्ज कराया जाएगा और यदि अगर उन्होंने उन, उन्होंने हम लोगों की बात नहीं सुनी तो vice chancellor of Magadh university से भी शिकायत दर्ज की जाएगी और ज्ञापन उनको भी सौंपा जाएगा।